Infinix Hot 40 Pro Infinix ने हॉट सीरीज़ में पहली बार प्रो वेरिएंट लॉन्च किया है। तो आज की इस वीडियो में इसी Infinix Hot 40 Pro की बात करने वाले हैं कि कौन सी स्पेसिफिकेशंस जिस प्राइस रेंज पे जो प्रोवाइड करता है, क्या आपको ये वाला स्मार्टफोन कंसिडर करना चाहिए या इससे अच्छे स्मार्टफोन्स आपको इस प्राइस रेंज पे देखने को मिल जाते हैं। By the way Infinix Hot 40 और Infinix Hot 40i की unboxing और review की अलग मैंने Videos बना रखी हैं, यहाँ पे उनके लिंक दे दूंगा, डिस्क्रिप्शन में भी उन Videos का लिंक आपको देखने को मिल जाएगा। अब इसी के साथ टेक्नो ने स्पार्क 20 सीरीज़ भी लॉन्च की है, तो उसकी वीडियो भी आपको मैं डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा, यहाँ पे भी वीडियो देखने को मिल जाएगी। अब इस वीडियो में Infinix Hot 40 और Hot 40 Pro में जो स्पेसिफिकेशंस का डिफरेंस है उसकी बात करते हैं और उसके बाद मैं आपको एक ऑनेस्ट सजेशन दूंगा जो आपकी हेल्प करेगा कि आपको इन स्मार्टफोन्स को देखना भी चाहिए या फिर इन स्मार्टफोन्स को अवॉइड करना चाहिए और आपको इसी प्राइस रेंज पे जिस पे ये स्मार्टफोन्स आते हैं इनसे ज़्यादा अच्छे स्मार्टफोन्स मिल जाते हैं। अब Infinix Hot 40 सीरीज पूरी का जो डिज़ाइन है, बैक साइड से आईफोन जैसा कैमरा इसका सेटअप मिल जाता है, कलर्स एक जैसे खूबसूरत हैं। कलर्स की चॉइस मुझे इस बार Infinix Hot 40 सीरीज में काफ़ी पसंद आई है। बहुत ही खूबसूरत स्मार्टफोन्स हैं और स्पेशली Infinix ने जो नया मटेरियल यूज़ किया है बिल्ड क्वालिटी में, है तो प्लास्टिक ही, लेकिन जो कोटिंग की गई है उसकी वजह से फिंगरप्रिंट भी कम लगते हैं और स्क्रैचेस भी आपको कम देखने को मिलेंगे। Infinix Hot 40 और Infinix Hot 40 Pro में पहला डिफरेंस डिस्प्ले का है। Hot 40 में 90 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट प्रोवाइड किया गया है, Hot 40 Pro में 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट देखने को मिलता है। बाकी रेजोल्यूशन सेम है, यानी कि फुल एच डी प्लस के साथ I P S display दोनों में ही प्रोवाइड किए गए हैं। दोनों में साइड पे फिंगरप्रिंट स्कैनर है और दोनों में स्टीरियो स्पीकर्स के साथ सामने फ्लैश लाइट भी देखने को मिल जाती है। दूसरा डिफरेंस सॉफ्टवेयर और परफॉर्मेंस में है। Infinix Hot 40 Pro में MediaTek Helio G99 का 6 नैनोमीटर फैब्रिकेशन पर बेस्ड प्रोसेसर प्रोवाइड किया गया है, जिसके AnTuTu स्कोर तकरीबन तीन लाख नब्बे हज़ार अस्सी हज़ार के आसपास आते हैं, जबकि Infinix Hot 40 में MediaTek Helio G88 है जो दो लाख अस्सी नब्बे हज़ार के आसपास स्कोर प्रोवाइड करता है। तो गेमिंग के हिसाब से no doubt MediaTek Helio G99 जो Hot 40 Pro में प्रोसेसर है वो काफ़ी अमेजिंग है। बाकी रैम दोनों में सेम है, आठ जी बी की रैम प्रोवाइड की गई है, सॉफ्टवेयर से आठ जी बी मजीद बढ़ा सकते हैं। और Infinix और टेक्नो ने तो नया काम पकड़ लिया है कि बॉक्स के ऊपर ही सोलह जी बी की रैम को मेंशन कर देते हैं। बाकी स्टोरेज का फर्क देखने को मिल जाता है, Hot 40 में एक सौ अट्ठाईस जी बी तक है, Hot 40 Pro में दो सौ छप्पन जी बी वाला वेरिएंट प्रोवाइड किया गया है। दोनों में ही यू एफ एस स्टोरेज देखने को मिल जाती है। बैटरी और चार्जिंग स्पीड का ऐसा डिपार्टमेंट है जहां पे दोनों स्मार्टफोन्स में कोई फर्क नहीं है। पाँच हज़ार एम एच की बैटरी, तैंतीस वाट की फास्ट चार्जिंग, बॉक्स के अंदर ही तैंतीस वाट का फास्ट चार्जर दोनों ही स्मार्टफोन्स में प्रोवाइड किया गया है। लेकिन चूंकि Hot 40 Pro ज़्यादा पावर एफिशिएंट प्रोसेसर के साथ आता है और वन ट्वेंटी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट है, तो इस वजह से जो बैटरी बैकअप है थोड़ा सा Infinix Hot 40 Pro का अच्छा होने वाला है। बाकी तैंतीस वाट का फास्ट चार्जर पाँच हज़ार एम एच की बैटरी को तकरीबन एक घंटा पैंतीस मिनट में फुल चार्ज कर देता है। कैमरास का डिपार्टमेंट लास्ट डिपार्टमेंट है जहां पे दोनों में फर्क है। 50 मेगापिक्सल का बैक साइड पे मेन कैमरा Infinix Hot 40 में है, Hot 40 Pro में एक सौ आठ मेगापिक्सल का मेन कैमरा प्रोवाइड किया गया है। बाकी दोनों कैमरास दोनों मोबाइल फोन्स में बिल्कुल किसी काम के नहीं है, ए आई लेंस देखने को मिलते हैं। सामने बत्तीस मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा दोनों स्मार्टफोन्स में मिल जाता है।
दोनों में ही टू के थर्टी एफ पी एस पे फ्रंट और बैक से कैमरा पे वीडियो रिकॉर्डिंग आप कर सकते हैं। अब Infinix Hot 40 आठ जी बी एक सौ अट्ठाईस जी बी वाला तकरीबन तैंतीस हज़ार के आसपास इसकी प्राइस होने वाली है। Hot 40 Pro की बात करते हैं तो तकरीबन अड़तीस उनतालीस हज़ार के आसपास ये वाला स्मार्टफोन आपको देखने को मिल जाएगा पाकिस्तानी रुपीज़ में। और इस प्राइस डिफरेंस के साथ मेरा आपको सजेशन यही है कि आप Infinix Hot 40 को छोड़ के Hot 40 Pro की तरफ जा सकते हैं। लेकिन पैंतीस हज़ार और चालीस हज़ार पी के आर से नीचे आपको और अच्छे काफ़ी अच्छे स्मार्टफोन्स मिल जाते हैं। यहाँ पे वीडियोस दे दूंगा, वो वाली आपने देख लेनी है, उसके बाद आपको आइडिया हो जाएगा कि आपको कोई और स्मार्टफोन परचेज करने चाहिए या इन स्मार्टफोन्स की तरफ जाना चाहिए। Thank you very much, goodbye.